हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the vision UPPSC channel में। मेरा नाम है शिवम चहल। दोस्तों आज हम मिडवल इंडिया की सीरीज जो है शुरू कर रहे हैं यहाँ से, और इसमें हम शुरुआत से देखेंगे मोहम्मद बिन कासिम को, महमूद गजनवी को, देन उसके बाद में मोहम्मद गौरी को। और मोहम्मद गौरी के बाद में दिल्ली सल्तनत आ जाता है, गुलाम वंश आ जाता है, तो उसके बाद हम उसको शुरू करेंगे। तो मिडवल इंडिया में सबसे पहले यही हुआ था कि जो अरब आक्रमणकारी थे वो आना शुरू हो गए थे, तो हमारी शुरुआत मिडवल इंडिया की यहीं से होगी। तो जितने आक्रमणकारी जो थे, मुस्लिम आक्रमणकारी थे जो बाहर से भारत पे आक्रमण कर रहे थे, उसके बाद लगातार, तो उनके बारे में जो है हम पूरा जानेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों हम सबसे पहले बात करते हैं मोहम्मद बिन कासिम की। देखिए पहले आप ये समझ लीजिए कि ये आक्रमण शुरू कैसे हुआ। देखिए कहानी इस टाइम की है कि अरब के एक शासक थे, उनका एक जो जहाज था वो सिंध प्रांत के एक जो बंदरगाह है वहां पर कुछ लुटेरों द्वारा लूट लिया गया था। वहां के शासक ने यहाँ के जो शासक थे दाहिर, उनको भेजा कि भाई आपका जो एक हमारा जहाज है वो आपके लोगों के द्वारा लूट लिया गया है, आप मेरा सामान मुझे वापस कर दीजिए। लेकिन जब यहाँ के शासक ने ऐसा मना कर दिया कि नहीं वो लुटेरे मेरे बस में नहीं हैं, तब उन्होंने कहा था कि जब आपको आपके प्रांत में प्रशासन संभालने की भी आपके पास जो है क्षमता नहीं है, तब आपको उस प्रांत पर जो है अधिकार करके या अपना शासन जो है नहीं चलाना चाहिए, मैं इस प्रांत को अब जीतूंगा। तब एक व्यक्ति था हज्जाज, उसको उन्होंने देवल को जीतने के लिए भेजा था। दो बार आक्रमण किया लेकिन वो सफल नहीं हो पाया था। हज्जाज का दामाद था मोहम्मद बिन कासिम। मोहम्मद बिन कासिम को भेजा गया 711 में, और मोहम्मद बिन कासिम ने 712 तक इस अभियान को सफल बना दिया था। इस अभियान का नाम था सिंध अभियान। सिंध को जीता था मोहम्मद बिन कासिम ने। उम्र थी सिर्फ 17 साल, और ये व्यक्ति पहला मुस्लिम आक्रमणकारी था। इस व्यक्ति के प्रधान से आप समझ सकते हैं ये व्यक्ति अरबी था। अरबी में बार बार आपको इसलिए ध्यान दिला रहा हूँ क्योंकि बाद के जो लोग थे वो तुर्क थे, तो डिफरेंस था इन दोनों में, ठीक है। अगला एक फैक्ट और भी है कि मोहम्मद बिन कासिम भारत में पहला व्यक्ति था जिसने जजिया कर वसूला था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट, ये भी इंपॉर्टेंट है। एक ब्रह्मगुप्त की एक पुस्तक थी ब्रह्म सिद्धांत, उसको अल फाजरी नाम से एक व्यक्ति था ने किताबुल जिज में उसका अरबी में अनुवाद किया है। दोस्तों सिंध अभियान को हम देख लेते हैं कि इसकी शुरुआत कैसे हुई थी। तो देखिए सिराज से वो चला और उसके बाद में सबसे पहले मकरान पहुंचा, मकरान को उसने जीता। मकरान को जीतने के बाद वो डायरेक्ट देवल गया। देवल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था उसके लिए, और देवल को जीतने के बाद में वो मुल्तान गया, और मुल्तान में उसको इतना सोना मिला कि मुल्तान का नाम चेंज करके जो है स्वर्णनगर रख दिया गया। तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद वो वापस जो है सिराज चला गया। तो ये इस तरह से ये 712 का सिंध अभियान का क्रम था कि वो कहाँ कहाँ किसके बाद कैसे गया।
दोस्तों हम बात करते हैं तुर्क आक्रमणकारियों की। पहले जो थे अरब थे, मैंने आपको बताया था, और ये लोग जो हैं तुर्क हैं। और तुर्क में कौन? महमूद गजनवी। इसके इतिहास की शुरुआत होती है अलप्तगीन से। दोस्तों गजनी प्रांत में एक छोटी सी तुर्क जागीर थी, उसका निर्माण किया था अलप्तगीन ने। अलप्तगीन का पुत्र था सुबुक्तगीन, जिसने पूरे गजनी प्रांत को जीत लिया। सुबुक्तगीन की मृत्यु के बाद महमूद गजनवी ने उसका प्रशासन को संभाला। सुबुक्तगीन के बाद जो इंपॉर्टेंस है वो ये है कि सुबुक्तगीन पहला तुर्क आक्रमणकारी था जिसने भारत पर आक्रमण किया। तो याद रखिए, पहला अरबी था मोहम्मद बिन कासिम, सुबुक्तगीन पहला तुर्क आक्रमणकारी था। महमूद गजनवी से पहले भी वो आक्रमण कर चुका था भारत पर, तो ये इंपॉर्टेंट है। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक था महमूद गजनवी। खलफ्त विन करके एक व्यक्ति था सिस्तान का, उसको महमूद गजनवी ने हराया और सुल्तान की उपाधि धारण की। इससे पहले किसी व्यक्ति ने जो सुल्तान की उपाधि नहीं ली थी। कुछ उपाधियां इसकी हैं, वो हैं यमीनुद्दौला, अमीनुल मिल्ला और बुतसिकन। बुतसिकन का मतलब होता है मूर्ति भंजक, जो मूर्तियों को तोड़ता हो। सोमनाथ मंदिर को इसने जो है तोड़ा था। भारत पर इसने सत्रह बार आक्रमण भी किया था। दोस्तों रीजन देख लेते हैं हम इसका। तो जो एम्पायर ऑफ महमूद गजनवी था, ये गजनी प्रांत है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर ये जो था, इसने इसका इतना बड़ा जो है साम्राज्य था पूरा, ये महमूद गजनवी के अंडर में ही था। तो देखिए हम देख लेते हैं कि भारत पर इसका आक्रमण 1001 में जो है भारत पर इसने आक्रमण किया था महमूद गजनवी ने, और ये पहला आक्रमण था इसका। उसके बाद इसका सोलहवां जो आक्रमण था वो सोमनाथ मंदिर को लूटने के लिए इसने किया था। आपको दो चीज़ इंपॉर्टेंट याद रखिए, कौन सा आक्रमण था तो सोलह सोलहवां आक्रमण था। कब किया? 1025 में किया। क्या काम था? जो सो, सोमनाथ का मंदिर था उसको लूटा था। उसके बाद आखिरी जो आक्रमण किया था उसने वो किया था सत्रह सत्रहवां आक्रमण, और वो किया था 1027 में, और ये जाटों के विरुद्ध था। उसकी वजह ये थी कि कई बार ऐसा हुआ था कि महमूद गजनवी अपना लूट का सामान यहाँ से लूट के ले जा रहा था, रास्ते में जाटों ने ही उसके जो उसका पूरा जो कुनबा जा रहा था तो उसको जो है उसने लूटा था, मतलब लूट पे लूट चल रही थी। तो इस सब चीज़ों से नाराज़ होकर जो है जाटों के खिलाफ आखिरी आक्रमण जो है किया था महमूद गजनवी ने। इसका कोई ध्येय नहीं था कि ये यहाँ पर रहना था इसको, बस इसने यहाँ पर लूटपाट की थी जितनी भी, और जो है सामान को लूटने के बाद ये वापस चला जाता था। 1030 में जो है इसकी मृत्यु हो गई।
इंपॉर्टेंट एक चीज और है याद रखना, सोमनाथ मंदिर जिसको इसने तोड़ा था, ये सोमनाथ मंदिर का पिक्चर है। क्वेश्चन आता है कि सोमनाथ मंदिर किस भगवान का मंदिर है, तो याद रखिए भगवान शिव का मंदिर है सोमनाथ, और इसको जो है 1025 में जो है तोड़ा तोड़ा था इसने, महमूद गजनवी ने। और इसके बाद एक इंपॉर्टेंट चीज़ और है, एक व्यक्ति था शायद कोई कुमार पाल नाम था उस व्यक्ति का, उसने इसको दोबारा से जो है बनाया था। तो ये इंपॉर्टेंट था महमूद गजनवी के बारे में। दोस्तों ये पिक्चर आप देख रहे हैं, ये पिक्चर है अलबरूनी का। क्वेश्चन पूछा था कि अलबरूनी जो है ये इसके काम आप देख सकते हैं ये क्या क्या था। एक तरह से अलबरूनी ऑलराउंडर था, अलबरूनी ऑलराउंडर ऐसे करके आप याद रखिए, क्योंकि अलबरूनी के ऊपर बहुत बार क्वेश्चन आता है कि ये खगोल शास्त्री था, ज्योतिष था, इतिहासकार था, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। तो सही बात है, ये सब कुछ था, ऑलराउंडर था एक तरह से। इसने एक पुस्तक लिखी जिसका नाम था किताबुल हिंद। और उसके बाद में ये सारे लोग जो बता रहा हूँ ये महमूद गजनबी के टाइम के हैं, उसके दरबार में थे, ठीक है। उतवी जो था वो इतिहासकार था। वैहाकी ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था तारीख ए सुबुक्तगीन। फिरदौसी की एक पुस्तक है शाहनामा। तो ये इन लोगों के जो है पुस्तक हैं, इनका नाम पूछा जाता है, इनके काम भी पूछ लिए जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट है, आप इनको याद रखिए। अल अलबरूनी ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उतवी जो है इतिहासकार है, ये इंपॉर्टेंट है। वैहाकी ने पुस्तक लिखी थी तारीख सुबुक्तगीन और फिरदौसी ने शाहनामा। दोस्तों अगला जो आक्रमणकारी था उसका नाम था मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी भी तुर्क था और तुर्की जो राज्य है उसकी स्थापना भारत में इसी ने की। इसकी खुद की कोई संतान नहीं थी और इसके पास जो थे वो गुलाम थे, तो बाद में ये गुलामों को प्रशासन देके भारत से वापस चला गया था जीतने के बाद में, इसीलिए भारत में जो है गुलाम वंश की स्थापना हुई थी। इसके पहला आक्रमण देख लेते हैं हम। 1175 में इसने पहला आक्रमण मुल्तान के खिलाफ किया, जिसमें ये सफल रहा, इसने जीता। उसके बाद इसने दूसरा आक्रमण किया था गुजरात में 1178 में भीम द्वितीय के खिलाफ। भीम द्वितीय ने इसको हरा दिया था। तो याद रखिए मोहम्मद गौरी की भारत में पहली हार थी जो युद्ध लड़ा था इसने भीम द्वितीय के खिलाफ। फिर उसके बाद में तराइन का युद्ध हुआ। प्रथम तराइन के दो युद्ध हुए थे, तो प्रथम जब हुआ था, फर्स्ट जब हुआ था उसमें ग्यारह सौ इक्यानवे में हुआ और इसको जीता था पृथ्वीराज चौहान थर्ड ने। उसके बाद तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ और ग्यारह सौ बानवे में गौरी वर्सेस पृथ्वीराज तृतीय यानी कि थर्ड, तो इसमें जो है गौरी की जीत हो गई थी। और उसके बाद में चंदावर का युद्ध हुआ ग्यारह सौ चौरानवे में, इसमें भी गौरी जीता और जयचंद्र हारा और इसकी मृत्यु भी इसी युद्ध में हो गई थी। तो दोस्तों ये क्रम था और इसको जीतने के बाद जो है अपने जो उसके गुलाम थे उनको प्रशासन दे के मोहम्मद गौरी जो है वापस चला गया।
दोस्तों मोहम्मद गौरी से जुड़े हुए दो फैक्ट और हैं। क्वेश्चन आता है कि कौन शासक ऐसा था जिसने अपने सिक्के पर, कॉइन पर जो है लक्ष्मी की मूर्ति और नंदी की मूर्ति जो है छपवाई थी। तो इंपॉर्टेंट है, मोहम्मद गौरी ने अपने सिक्कों पर लक्ष्मी की एक तरफ जो है लक्ष्मी की मूर्ति या आकृति को उसने छपवाया था। दूसरा, दूसरी बात, ये पुस्तक है तबकात नासिरी। तो याद रखिए तबकात नासिरी जो पुस्तक है लिखी थी मिनहाजुस सिराज ने, और इसमें मोहम्मद गौरी के द्वारा जो भी आक्रमण किए गए, जो अभियान चलाए गए, उन सभी का वर्णन है। जिस तरह से आप देख सकते हैं ऊपर ढाल है और नीचे जो है तलवार है, तो समझ में आ रहा है कि भाई एक बैटल के ऊपर जो है दी होगी। तो तबकात नासिरी में जो मिनहाजुस सिराज ने लिखी है उसमें बताया गया है मोहम्मद गौरी के सारे अभियान के बारे में, और कॉइन पे जो है लक्ष्मी की मूर्ति भी बनवाई थी तो मोहम्मद गौरी ने। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको कैसा लगा मेरे वीडियो मुझे ज़रूर बताएं, और हम इस पे अगली हमारी जो वीडियो होगी वो होगी दिल्ली सल्तनत पर, गुलाम वंश पर। तो उसमें जो है दिल्ली सल्तनत को हम पूरा जो है ख़त्म कर लेंगे, उसमें एक एक वंश को लेके चलेंगे तो सारा फिनिश हो जाएगा। उसके बाद हमारा जो है मुगल वंश होगा। इस तरह से सारी मिडिल इंडिया ख़त्म करेंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.